नमो नारायण, नमो नारायण। जय गौ माता, वंदे मातरम। भारती को प्रणाम और हृदय से ओम शम शनिश्चराय। फिर दर्शकों, मित्रों, साथियों, मानव मन सुंदरता की ओर अग्रसर होता है हमेशा। हर सुंदर वस्तु की ओर मानव का मन आकर्षित होता है। लेकिन साथियों, ये जीवन का अनुभव है। हमारी असली सुंदरता हमारे भीतर विराजमान, जो हमारी वास्तविक सुंदरता है वो हमारे घट में विराजमान है, और जिसे हम सुंदरता कहते हैं बाहर, वो हमारा मन का छलावा है। जिसे हम सुंदरता कहते हैं वो हमारे मन का छलावा है। असली सुंदरता हमारी हृदय की सुंदरता है, और उस हृदय की सुंदरता का हम अनुभव नहीं कर पाते, देख नहीं पाते हैं। यही हमारा पागलपन है, यही हमारा बहुत मोटा नुकसान है। इस सांसारिक जीवन में सुकून और शांति और सहजता से साथ जीता हो, जीना हो, सुंदरता का अनुभव होना बहुत जरूरी। वो सुंदरता है हृदय की। इसलिए हृदय के पास आइए, और हृदय के पास आने के लिए ज्ञान चाहिए, वो अनुभव चाहिए, और ज्ञान गुरु महाराज जी की कृपा से मिलता है। जब जीव चैतन्य सत्ता के साथ जुड़ता है ना, तो हृदय का प्याला खुशियों से भर जाता है। साथ वो सुमरण के साथ जुड़ता है, नाम भजन के साथ जुड़ता है, तब हृदय की सुंदरता समझ में आती है। ओम नमो नारायण। प्रिय दर्शकों, मित्रों, साथियों, gurumantra with daati maharaj में आपका स्वागत है। और gurumantra with daati maharaj में आज 07April 2024 की राशिफल और पंचांग की बात करते हैं। राशिफल पे आऊं उससे पहले आज का पंचांग, चैत्र मास कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी, विक्रम संवत 2080, चैत्र मास की 25 प्रविष्ट, सक्षम 1945, चैत्र 18, तदनुसार रविवार 07April 2024। सूर्यकालीन तिथि त्रयोदशी है। तिथि का जो समाप्ति काल है वो सुबह छह बजकर तिरपन मिनट, अगली तिथि चतुर्दशी हो। सूर्यकालीन योग ब्रह्म योग है। योग का समाप्ति काल शाम दस बजकर सत्रह मिनट, अगला योग इंद्र होगा। सूर्यकालीन करण वणिज करण है। करण का समाप्ति काल सुबह छह बजकर तिरपन मिनट, अगला करण वृष्टि होगा। सूर्यकालीन नक्षत्र पूर्व भाद्रपद नक्षत्र है। नक्षत्र स्वामी बृहस्पति देव है। नक्षत्र का जो समाप्ति काल है वो दोपहर बारह बजकर अट्ठावन मिनट, अगला नक्षत्र उत्तर भाद्रपद होगा। यानी आज चंद्रदेव बृहस्पति देव और शनिदेव के नक्षत्रों में संचरण करेंगे। चंद्रदेव कुंभ राशि में है। आज के जो ग्रह योगायोग है, प्रातःकालीन लगन मीन लगन है। मीन राशि में सूर्यदेव, शुक्रदेव और राहुदेव है। चंद्रदेव, मंगलदेव, शनिदेव कुंभ राशि में।
बुधदेव बृहस्पति देव मेष राशि में और केतु देव कन्या राशि में। यह है ग्रहों का संचरण और इसी आधार पर 07April 2024 का राशिफल लिखा है। आज का जो अभिजीत मुहूर्त है वो दोपहर ग्यारह बजकर अट्ठावन मिनट से लेकर दोपहर बारह बजकर उनचास मिनट तक रहेगा। ये अवधि इक्यावन मिनट की है और ये इक्यावन मिनट आज के दिन कोई भी शुभ कार्य करने के लिए सबसे उत्तम मुहूर्त है। कोई भी नया और शुभ कार्य जिस कार्य में चिरकाल तक लाभ लेना हो उसे अभिजीत मुहूर्त में करें और अभिजीत मुहूर्त भगवान श्री हरि को बहुत प्रिय है। मित्रों साथियों, किसी भी शुभ कार्य को करने के लिए चौगड़ियों का अपना महत्व है। शुभ का चौगड़िया, लाभ का चौगड़िया और अमृत के चौगड़ियों में यदि आप शुभ कार्य संपन्न करेंगे तो आपके लिए अच्छा रहेगा। लाभ का चौगड़िया सुबह नौ बजकर चौदह मिनट से लेकर सुबह दस बजकर अड़तालीस मिनट तक, अमृत का चौगड़िया सुबह दस बजकर अड़तालीस मिनट से लेकर दोपहर बारह बजकर तेईस मिनट तक, शुभ का चौगड़िया दोपहर एक बजकर अट्ठावन मिनट से लेकर दोपहर तीन बजकर तैंतीस मिनट तक रहेगा। आज का जो राहु काल है वो शाम साढ़े चार से लेकर छह बजे तक। राहु काल के दौरान शुभ कार्य करना, सौदा करना, पूंजी निवेश करना अनुकूल और उचित माना नहीं गया, ऐसी सलाह मेरी और मर्जी है। यात्रा उत्तर दिशा की ठीक रहेगी और आज के दिन यात्रा पे जाने से पूर्व मीठा पान चबाते हुए यात्रा पे निकलेंगे तो कष्ट कम आएगा। प्रिय दर्शकों, मित्रों, साथियों, समय, साधन, परिस्थिति और काल में बहुत परिवर्तन आया है। आप किसी भी दिशा में यात्रा करें, मेरी ओर से कोई प्रतिबंध है नहीं, क्योंकि यात्रा के अति आधुनिक साधन इस समय उपलब्ध है। हाँ, जब आप यात्रा के लिए आज घर से बाहर निकले तो पहले सात कदम उत्तर दिशा की ओर जाए। इष्ट देवता, कुल देवता, पितृ देवता का ध्यान करते हुए मंगलमय यात्रा की कामना के साथ राइट टर्न लीजिए और यात्रा पे जाइएगा, कष्ट कम आएगा, न मना रहे मित्रों। लेकिन मैं आपसे जानकारी देना कि ये जनरल प्रोडक्शन है। आप अपने बारे में कुछ जानना चाहते हैं, आप अपनी जन्म कुंडली को दिखाना चाहते हैं, क्योंकि आपके बारे में सही जानकारी आपकी जन्म कुंडली से मिलेगी। तो मेरा निवेदन है, नीचे नंबर आ रहे हैं, इन नंबरों पर संपर्क करके आप मेरे से संपर्क स्थापित कर सकते हैं। अवश्य मैं आपको सहयोग करूंगा। हाँ, जो फोन उठाएंगे वो आपसे कहेंगे कि गुरु महाराज जी से, daati maharaj से बात करनी है तो आपको गौ सेवा करनी होगी। मित्रों और साथियों, मेरा संपूर्ण जीवन गौ, गौ सेवा के लिए, मेरी गायें सुखी रहे, मैं ये कार्य करता हूँ। समयकाल परिस्थितियां हमेशा एक सी नहीं रहती साथियों। मेरी आर्थिक स्थिति इस समय थोड़ी सी कमजोर है और मेरे पास गायें हैं, मेरी गायें सुखी रहे, मैं आप लोगों की सेवा में हूँ। तो ये मेरा आदेश भी लोगों को है कि लोगों से कहिएगा गायों की सेवा करें। तो जो लोग आपको फ़ोन पर कहते हैं कि गायों की सेवा करें तो उसको अदरवाइज मत लीजिएगा, ऐसा मेरा ही निर्देश है। लेकिन मैं धन कमाना नहीं चाहता हूं, नहीं मुझे धन चाहिए। वर्तमान परिस्थितियों को देखते हुए मेरी गायें सुखी रहे, मैं आपसे निवेदन कर रहा हूं, बाकी आपकी मर्जी। मेरा एक छोटा सा निवेदन है मित्रों और साथियों, आप सभी लोग शनिधाम का जो नंबर है, गौशाला का नंबर है, उस पर आप फोन करते हैं। जो लोग वहां काम करते हैं उनका ऑफिस का अपना एक टाइम है। आपके फोन जो उठाए जाएंगे वो सुबह 9 बजे से लेकर शाम 8 बजे के बीच में उठाए जाएंगे। इसलिए मेरा निवेदन है कि 8 बजे के बाद आप फोन नहीं करें। आपके फोन इस बात की फिर वहां जानकारी आपको कोई नहीं देगा। तो जो भी जो शनिधाम के नीचे नंबर आ रहे हैं गौशाला के, इन नंबरों पर संपर्क जो होगा वो सुबह 9 बजे से लेकर शाम 8 बजे तक की होगा। इस बात का ध्यान रखिएगा। फिर दर्शकों, मित्रों, साथियों, 07April आपका जन्मदिन या फिर शादी की सालगिरह, तो मेरी ओर से आपको हार्दिक शुभकामनाएं। आपका जीवन खुशियों से भरा रहे, शनिदेव के श्री चरणों में मेरी प्रार्थना। 07April आपका जन्मदिन या फिर शादी की सालगिरह, तो जो उपाय बताने जा रहा हूं ये पूरे वर्ष भर आपको लाभ और सफलता देगा। यदि आपकी शादी की सालगिरह है तो पति पत्नी दोनों इस उपाय को करें। अगर है आपका जन्मदिन तो इस उपाय को आप स्वयं खुद करें। आज बहुत सुंदर उपाय बताने जा रहा हूं। आज प्रातःकाल नित्य कर्म से निवृत्त स्नान उपरांत सर्वप्रथम उगते हुए सूर्य को जल दीजिएगा। तांबे का लोटा या पीतल का लोटा, उसमें जल, उसमें थोड़ा सा गुड़ और 21 दाने लाल मिर्च के बीज के डाल दीजिए। ओम घृणी सूर्याय आदित्याय नमः, इस मंत्र का जाप करिए 108 बार और उगते हुए सूर्य को जल अर्पित करिए। तत्पश्चात शुद्ध आसन पर बैठ जाइए, चौमुख अशुद्ध देसी घी का दीपक जलाइए, आदित्य हृदय स्रोत के साथ पाठ करिए। मित्रों, साथियों, ये अद्भुत है। जब आप ये उपाय कर लें उसके बाद किसी मिट्टी के पात्र में थोड़ा सा कच्चा दूध ले लीजिए गाय का, उसमें 9 बूंद शहद की मिला लीजिए। परिवार के सभी सदस्यों के ऊपर से एंटी क्लॉक वाइज 7 बार उसारिए और इस दूध का छींटा मारते हुए घर से बाहर निकल जाइए। और ये जो दूध है किसी मिट्टी के पात्र में बाहर रख दीजिए जहां गली का कुत्ता पी ले। ये उपाय हर रविवार को करें और साल भर करें। कामकाज, कारोबार, नौकरी, व्यवसाय, समाज, परिवार की संपूर्ण परेशानी से छुटकारा मिलेगा। न मना है। आज की दाती gurumantra में अब मैं बात करूंगा आपकी राशिफल की। ये जो राशिफल है आपकी चंद्र राशि, आपके नाम राशि पर आधारित है। राशिफल पुरुषों के लिए भी है, महिलाओं के लिए भी है, बुजुर्गों के लिए और बच्चों के लिए। सबसे पहले मैं बात करूंगा मेष राशि। चंद्रदेव 11वें भाव में संचरण करें और 11वें भाव में चंद्रदेव बृहस्पति देव और शनिदेव के नक्षत्रों में संचरण करें। समय अनुकूल है, कार्य क्षेत्र पर अनुकूल प्रभाव रहेगा, आर्थिक स्थिति मजबूत होगी, लेन देन की समस्या का निपटारा होगा, संतान की ओर से शुभ समाचारों की प्राप्ति होगी और पारिवारिक जीवन सुखद और प्रसन्न रहेगा। क्या करें? विशेष कार्य वार्ता से संपन्न करने का प्रयास करें। क्या ना करें? सरकारी अफसरों को नाराज ना करें। शुभ अंक 5, शुभ रंग सुनहरा, भाग्य आपके प्रति 75% लाभ का संकेत दे रहे मेष राशि वालों। ओम काल दंडाय च विद्महे वज्र वीराय च धीमहि तन्नो कपाल भैरव प्रचोदयात। इस मंत्र का जाप करना अति उत्तम रहेगा। नमन और बात करते हैं वृषभ राशि, दसम भाव में चंद्रदेव, दसम भाव में चंद्रदेव बृहस्पति देव और शनिदेव के नक्षत्र में संचरण करें, समय उत्तम होगा। मेहनत, परिश्रम, संघर्ष का पूर्ण फल मिलेगा और भाग्य आपके पक्ष में करवट सफलता अवश्य मिलेगी। चिंताएं दूर होगी, कारोबार के स्तर में सुधार होगा, धन लाभ होगा, मित्रों का सहयोग मिलेगा, सलाह और सहयोग से उन्नतिकारक स्थितियां उत्पन्न होगी और स्वास्थ्य उत्तम रहेगा। आप युवा हैं, विद्यार्थी हैं, कैरियर और एजुकेशन के क्षेत्र में सफलता हासिल करेंगे। कार्य क्षेत्र में जो लोग आपके साथ काम करेंगे, कर्मचारियों का सहयोग मिलेगा, विशेष कार्य करने को सफल होंगे। मेहनत और परिश्रम के हिसाब से धन लाभ की प्राप्ति अवश्य होगी। मानसिक परेशानी और तनाव दूर होगा, स्वास्थ्य उत्तम रहेगा। क्या करें? माता पिता की आज्ञा का पालन करें। क्या ना करें? स्वजनों के हित की अनदेखी ना करें। शुभ गाढ़, शुभ रंग भूरा, भाग्य आपके पक्ष में सत्तर परसेंट लाभ का संकेत वृषभ राशि वालों। ओम आनंद रूपाय च विद्महे दंडकेशाय च धीमहि तन्नो रुरुः भैरव प्रचोदयात्। इस मंत्र का जाप करना आज आपके लिए उत्तम रहेगा। नमन और बात करते हैं मिथुन राशि, नौवें भाव में चंद्रदेव, नौवें भाव में चंद्रदेव बृहस्पति देव और शनिदेव के नक्षत्र में संचरण करें। गोचर इस बात का संकेत है कामकाज, कारोबार, नौकरी में संयम और धैर्य का बहुत लाभ मिलेगा। यदि कार्य क्षेत्र में संयमित रहेंगे तो बेहतर होगा। सामाजिक मान सम्मान बढ़ेगा, पारिवारिक संबंधों में सुधार होगा, अपनी जिम्मेदारी को पूर्णतः निभाने में सफल होंगे और धन की प्राप्ति होगी और समाज में आपका वर्चस्व भी रहेगा। मेहनत और परिश्रम और संघर्ष के साथ साथ संयम और धैर्य का सहारा आज आप लिया तो युवा और विद्यार्थियों को मानसिक तनाव से छुटकारा मिलेगा। कार्य में उन्नति और स्वजनों का सहयोग मिलेगा। बड़े लोगों की मदद से कामकाज कारोबार में उत्तम अवसर के साथ साथ मान प्रतिष्ठा बढ़ेगी। शिक्षा के क्षेत्र में सफलता के अच्छे मौके हैं। क्या करें? पारिवारिक जरूरतों पर ध्यान दें। क्या ना करें? अपने कार्य के लिए दूसरों पर निर्भर न रहे। शुभ रंग सात, शुभ रंग सफेद, भाग्य आपके पक्ष में पैंसठ परसेंट लाभ का संकेत है मिथुन राशि वालों। ओम महामंत्राय च विद्महे वाराय च धीमहि तन्नो उन्मत्त भैरव प्रचोदयात्। इस मंत्र का जाप करना अति उत्तम रहेगा। नमो नारायण। अब मैं बात करूंगा कर्क राशि की, लेकिन उससे पहले आज का सुंदर वैदिक ज्योतिषीय सूत्र। नमो नारायण मित्रों, नमो नारायण, नमो नारायण। आज जिस सूत्र की चर्चा मैं कर रहा हूं वो बड़ा उत्तम सूत्र माना गया है। जातक की जन्म कुंडली में चंद्रदेव और बुधदेव की युति को वैदिक ज्योतिष में बड़ा उत्तम संबंध माना जाता है। और यह युति यदि एक चार सात दस यानी लगन में, चौथे भाव में, सप्तम भाव में और दसम भाव में हो, या फिर पंचम और नवम भाव यानी त्रिकोण में हो, केंद्र और त्रिकोण में चंद्रदेव और बुधदेव की आपस में युति हो, तो वो व्यक्ति बड़ा भाग्यवान होता है, सुख समृद्धि वैभव से युक्त होता है, बहुत ही चतुर, बहुत हंसमुख और उसकी भाषा शैली बड़ी उत्तम होती है। ऐसे लोगों को काव्य का बड़ा शौक होता है।
कविता करने का बहुत उन्हें शौक होता है। जन्म कुंडली के किसी भी भाव में यदि यह युति है तो श्रेष्ठ है, परंतु यह युति यदि केंद्र में है या त्रिकोण में है, 1 4 7 10 भाव में है या पंचम या नवम भाव में है, तो अपने आप में अद्भुत युति मानी जाती है चंद्रदेव और बुधदेव की इन भावों में। हाँ, एक बात मैं जरूर कहना चाहूंगा, वैवाहिक जीवन में परिशुद्धता चाहिए। चंद्रदेव और बुधदेव एक साथ है, वैवाहिक जीवन में परिशुद्धता चाहिए। नीति नियम सिद्धांतों का पालन करना बहुत जरूर है, चाहे आप पुरुष है चाहे नारी। चंद्रदेव और बुधदेव आपके जन्म कुंडली में युति करते हैं तो वैवाहिक मर्यादाओं का उल्लंघन आपको मुसीबत में डाल सकता है। न मना रहे, न मना रहे। बात करूंगा कर्क राशि। आठवें भाव में चंद्रदेव और आठवें भाव में चंद्रदेव बृहस्पति देव और शनिदेव के नक्षत्रों में संचरण करें। प्रतिकूलता, परेशानी और कष्ट का संकेत नक्षत्र गणनाओं के हिसाब से नजर आ रहा है। लाभ मार्ग बाधित होगा, कार्य सिद्धि में चिंता है, कर्मचारी वर्ग से वाद विवाद है और तर्क वितर्क की वजह से कामकाज, कारोबार, नौकरी में अनावश्यक विघ्न और परेशानियों का संकेत नजर आ रहा है। आज आपकी आत्मविश्वास में कमी होगी, यात्रा में हानि है। शिक्षा और कामकाज और कारोबार के क्षेत्र में युवा और विद्यार्थियों को लापरवाही मोटा नुकसान दे सकती है। अनैतिक कार्यों से अपने आप को दूर रखें, अन्यथा परेशानी हो जाएगी। थाली में परोसकर कुछ नहीं मिलेगा, बहुत संघर्ष और बहुत मेहनत करनी पड़ेगी, इस बात का भी ध्यान रखिए। डरा नहीं रहा हूं, प्रिवेंशन बेटर देन क्योर। क्या करें, सूझबूझ से कार्य का निर्णय लें। क्या ना करें, सरकारी तंत्र को छेड़छाड़ ना करें। शुभ अंक 9, शुभ अंक नीला। भाग्य आपकी पक्ष में केवल 30% लाभ का संकेत है। कर्क राशि वालों, ओम काल दंडाय च विद्महे वज्रवीराय च धीमहि तनो कपाल भैरव प्रचोदयात्। इस मंत्र का जाप करना आपके लिए अति उत्तम रहेगा। नमन बात करते हैं सिंह राशि, सप्तम भाव में चंद्रदेव, सप्तम भाव में चंद्रदेव बृहस्पति देव और शनिदेव के नक्षत्र में संचरण के समय उत्तम होगा। आर्थिक समय का समाधान मिलेगा, कार्य सफलता से धन लाभ होगा, बेरोजगार तो रोजगार मिलेगा और नौकरी में तो आगे बढ़ने का मौका मिलेगा। दाम्पत्य संबंध अनुकूल रहेंगे, परिवार में शुभ और मांगलिक कार्य संपन्न होंगे। युवा और विद्यार्थियों के लिए आज का दिन बड़ा शुभ है। सामाजिक और पारिवारिक जिम्मेदारी को पूरा करने का मौका मिलेगा, मनोकामना पूरी होगी। निजी संबंध विवाह में परिवर्तित हो सकते हैं और शिक्षा के क्षेत्र में सफलता मिलेगी। क्या करें, परिवार के साथ किसी भी कार्य के लिए मनन करना बहुत जरूरी है, उस पर विचार करना बहुत जरूरी है। क्या ना करें, अनावश्यक रूप से किसी को परेशान ना करें। शुभ अंक 1, शुभ रंग ऑरेंज। भाग्य आपके पक्ष में 60% लाभ का संकेत है। सिंह राशि वालों, ओम भैरवाय च विद्महे आकर्षणाय च धूम धीमहि तनो स्वर्ण आकर्षण भैरव प्रचोदयात्। इस मंत्र का जाप श्रद्धानुसार करना उत्तम रहेगा। नमन बात करते हैं कन्या राशि, छठे भाव में चंद्रदेव और छठे भाव में चंद्रदेव बृहस्पति देव और शनिदेव के नक्षत्र में संचरण के समय अनुकूल है। कार्य सिद्धि है, धन लाभ के अवसर है, रुके हुए काम बनेंगे, कानूनी क्षेत्र में सफलता है, यात्रा से नवीन प्रेरणा मिलेगी और जो भविष्य में लाभ प्रसिद्ध होगी। युवा और विद्यार्थियों के लिए कामकाज, कारोबार, नौकरी के लिए देश विदेश से उत्तम समाचार, शिक्षा के क्षेत्र में सफलता, रोजगार और नौकरी को लेकर उत्तम अवसर के साथ साथ स्वजनों के सहयोग से कामकाज में विस्तार भी होगा। क्या करें? अतिथि का सम्मान आपका सबसे बड़ा कर्तव्य, क्योंकि अतिथि देवो भव। आज आज अतिथि आपके घर आता है तो मान सम्मान में कमी नहीं आने। क्या ना करें, व्यर्थ की चिंता और तनाव को अपने ऊपर हावी ना होने। शुभ अंक सात, शुभ रंग क्रीम, भाग्य आपके पक्ष में पचहत्तर परसेंट लाभ का संकेत है कन्या राशि वालों। ओम महामंत्राय च विद्महे वाराय च धीमहि तन्नो उन्मत्त भैरव प्रचोदयात्। इस मंत्र के जाप करने से कष्ट, परेशानियां, दुखों से छुटकारा मिलेगा। नमन बात करते हैं तुला राशि। पंचम भाव में चंद्रदेव, पंचम भाव में चंद्रदेव बृहस्पति देव और शनिदेव के नक्षत्र में संचर करें। नक्षत्र ग्रहण इस बात का संकेत है कि संयमित होकर, सहज होकर पारिवारिक सलाह को लेकर कामकाज, कारोबार, नौकरी में आगे बढ़ेंगे तो सफलता अपना दाम दामन चूमेगी। यदि आपने परिवार का साथ ले तो अनावश्यक विघ्न परेशानी में कमी आएगी और धन व्यय भी कम होगा, और इस पर ध्यान नहीं दिया तो आज अनावश्यक खर्चे हो सकते हैं आपकी कार्यशैली की वजह से। संतान का साथ मिलेगा। कामकाज, कारोबार, नौकरी के साथ खेल के मैदान में युवाओं को कुछ अच्छा करने का मौका मिलेगा। खान पान के प्रति लापरवाह नहीं रहे, पेट संबंधी समस्या उत्पन्न हो सकती है, लेकिन मेहनत में, परिश्रम में कमी नहीं रहेगी आज आपको। इसलिए युवाओं को कारोबार हो चाहे नौकरी हो चाहे शिक्षा का क्षेत्र हो, एक अद्भुत अनुभव होगा जीवन की दिशा दृष्टि का। बहुत अच्छा दिन है वैसे, बस मेहनत करें, परिश्रम करें, सफलता मिलेगी आपको। क्या करें? संबंधों में अनुकूलता लाने के लिए अहंकार पर काबू रखें। क्या ना करें, लॉटरी और सट्टा में धन ना लगाएं। शुभ अंक तीन, शुभ रंग गुलाबी, भाग्य आपके पक्ष में साठ परसेंट लाभ का संकेत तुला राशि वालों। ओम आनंद रूपाय च विद्महे दंड केशाय च धीमी तन्नो रूरू भैरव प्रचोदयात्। इस मंत्र का जाप करना अति उत्तम रहेगा। नमन और बात करते हैं वृश्चिक राशि, चौथे भाव में चंद्रदेव, चौथे भाव में चंद्रदेव बृहस्पति देव और शनिदेव के नक्षत्र में संचरण करें। समय प्रतिकूलता, परेशानी और कष्ट का संकेत दे रहा है। राजनीति और सामाजिक क्षेत्र में समस्या उत्पन्न होगी। जमीन जायदाद के मामले उलझेंगे। घर में कलह का वातावरण होगा। धन की चिंता होगी और मानसिक तनाव बढ़ेगा। युवा और विद्यार्थियों को अनैतिक कार्यों से बचना बहुत जरूरी, अन्यथा मुश्किलों का सामना करना पड़ेगा। डरा नहीं रहा हूं, प्रिवेंशन बेटर देन क्योर, सावधानी अपेक्षित है। क्या करें? महत्वपूर्ण कार्यों के प्रति विचार करना बहुत जरूरी। क्या ना करें, पारिवारिक रिश्तों को लेकर लापरवाही ना करें। शुभ अंक दो, शुभ रंग मैरून, भाग्य आपके पक्ष में पैंतीस परसेंट लाभ का संकेत है वृश्चिक राशि वालों। ओम शूल हस्ताय च विद्महे सर्व अनुग्रहाय धीमहि तनो भीषण भैरव प्रचोदयात्। इस मंत्र का जाप करना अति उत्तम रहेगा। नमन और बात करते हैं धनुराशि। तीसरे भाव में चंद्रदेव, तीसरे भाव में चंद्रदेव बृहस्पति देव और शनिदेव के नक्षत्र में संचर करें। समय अनुकूल है, स्वास्थ्य अनुकूल रहेगा, कार्य क्षेत्र में रुचि बढ़ेगी, अधिकारों में बढ़ोतरी होगी, आजीविका के क्षेत्र में विस्तार और धन लाभ होगा। घरेलू आवश्यकताओं पर कुछ अच्छा करने का मौका मिलेगा, लेकिन आय और व्यय को संतुलन बनाकर चलना बहुत जरूरी है। युवाओं को नौकरी संबंधी मामलों में सफलता के उत्तम अवसर है। कारोबारी संबंध अच्छे रहेंगे, धन की प्राप्ति होगी। व्यवसाय नौकरी में लाभ के साथ साथ शिक्षा में पूर्ण सफलता का संकेत नजर आ रहा है। क्या करें?
आज अपनों से बड़ों को प्रसन्न रखना बहुत जरूरी है, उन्हें खुश रखना बहुत जरूरी है। क्या ना करें, अपनों से मन मुटाव ना करें। शुभ अंक एक, शुभ रंग पीला। भाग्य आपके पक्ष में पचासी परसेंट लाभ का संकेत है। धनुराशि वालों, ओम ज्ञान देवाय च विद्महे विद्या राजाय च धीमहि तन्नो असितांग भैरव प्रचोदयात्। इस मंत्र का जाप करना अति उत्तम रहेगा। नमो नारायण। और बात करते हैं मकर राशि, लेकिन उससे पहले आज का सुंदर जानकारी आपके लिए आर्थिक हानि के रोकने के लिए ये उपाय, जिन्हें धन हानि होती हो, कामकाज कारोबार में अचानक नुकसान हो जाता हो, उनके लिए उपाय। ये उपाय हमेशा शुक्रवार के दिन करें। ग्यारह गोमती चक्कर ले लीजिए प्रातःकाल सूर्य उदय से ठीक बारह मिनट पहले जल गंगा जल से पवित्र कर दी, छोटी कटोरी में रख दी, पांच माला इस मंत्र की, ओम सर्वबाधा विनिर्मुक्तो धन धान्य सुताविन मनुष्य मत प्रसादन भविष्य से, इस मंत्र की पांच माला जाप करिए। दस पाँच गोमती चक्र केसर से तिलक करें, पीले वस्त्र में रखकर पूरे घर में घूमते मुख्य द्वार से बाहर निकल जाए, कपड़े सहित पीले कपड़े में बांध कर इसको बहते पानी में प्रवाह करें। ग्यारह शुक्रवार करके देखिएगा, धन हानि जरूर रुकेगी। नमो नारायण। बात करते हैं मकर राशि। दूसरे भाव में चंद्रदेव, दूसरे भाव में चंद्रदेव बृहस्पति देव और शनिदेव के नक्षत्र में संचय करें। गोचर इस बात का संकेत है कि काम बनेंगे, आवश्यकताओं की पूर्ति होगी, मनोबल मजबूत होगा, लेन देन के मसले ठीक रहेंगे, पुराने मित्रों के साथ मिलने का अवसर मिलेगा और अपनों के साथ बैठने का मौका मिलेगा। हाँ, लेकिन कार्य व्यवसाय में, नौकरी में अपने साथ काम करने वाले या कर्मचारियों के साथ रिश्ते आपके अच्छे होना बहुत जरूरी है। आप युवा है, विद्यार्थी हैं, साहस और पराक्रम बढ़ेगा। कारोबार में, नौकरी में रुके हुए धन की प्राप्ति होगी और शिक्षा के क्षेत्र में सफलता भी। क्या करें, आज स्वास्थ्य के प्रति सचेत रहे, क्या ना करें, पारिवारिक जिम्मेदारी के प्रति लापरवाही नहीं करें। शुभ अंक चार, शुभ रंग आसमानी। भाग्य आपके पक्ष में अस्सी परसेंट लाभ का संकेत है। मकर राशि वाला, ओम कृष्ण वर्णाय च धीमहि लक्ष्मी धराय च धी, ओम कृष्ण वर्णाय च विद्महे लक्ष्मी धराय धीमहि तनु क्रोध भैरव प्रचोदयात्। इस मंत्र का जाप करना अति उत्तम रहेगा। नमो नारायण। और बात करते हैं कुंभ राशि, लगन भाव में चंद्रदेव, लगन भाव में चंद्रदेव बृहस्पति देव और शनिदेव के नक्षत्र में संचरित समय शुभ और उत्तम है। बिगड़े हुए काम बनेंगे, मनोबल मजबूत होगा, मनो आवश्यकताओं की पूर्ति होगी, स्वास्थ्य उत्तम रहेगा, कारोबार में नवीन योजना बनेगी, धन लाभ होगा, मनोबल और उत्साह बढ़ेगा, अपनों का सहयोग प्राप्त होगा। देश विदेश से शुभ समाचार की प्राप्ति युवाओं के लिए कैरियर और एजुकेशन में नजर आ रही है। मनोनुकूल रोजगार के साधन होंगे, किसी शुभ कार्य की योजना बनेगी, पारिवारिक संबंधों में सुख और प्रसन्नता बढ़ेगी और व्यवसाय और नौकरी में उन्नति होगी। क्या करें, रुके हुए कार्य को पूरा करने का प्रयास करें, क्या ना करें, साझेदारी के कार्य में मनमुटाव ना करें। शुभ अंक आठ, शुभ रंग नीला। भाग्य आपके पक्ष में अस्सी परसेंट लाभ का संकेत है। कुंभ राशि वालों, ओम कृष्णवर्णाय च विद्महे लक्ष्मीधराय च धीमहि तन्नो क्रोध भैरव प्रचोदयात्। इस मंत्र का जाप करेंगे तो दिन बहुत अच्छा बीतेगा। नमन। और बात करते हैं मीन राशि, बारहवें भाव में चंद्रदेव, बारहवें भाव में चंद्रदेव बृहस्पति देव और शनिदेव के नक्षत्र में संचय करें। समय प्रतिकूलता, परेशानी और कष्ट का संकेत दे रही। लेन देन के मामले में पूर्ण सावधानी बरतें, विवादी सौदों में पूंजी निवेश नहीं करें, निजी रिश्तों में पवित्रता और परिशुद्धता रखें।
नौकरी हो चाहे व्यवसाय या पारिवारिक या समाज, दुविधापूर्ण स्थिति में कार्य नहीं करें। खर्चा बढ़ेगा, मानसिक परेशानी है और निजी संबंधों में प्रतिकूलता का प्रबल संकेत है। युवा और विद्यार्थियों, कामकाज को लेकर, नौकरी को लेकर, शिक्षा के क्षेत्र को लेकर अनावश्यक परेशानी और उठापटक है। क्या करें? बहुत जरूरी परिवार के साथ रहना, बहुत जरूरी व्यर्थ की भ्रम भय भ्रांति से दूर रहना और आज अपनों की बात सुनना बहुत जरूरी। क्या ना करें, कोई सरकारी कार्य में बिना सोचे समझे पंगा ना करें। शुभ अंक सात, शुभ रंग हरा, भाग्य आपके पक्ष में 40% ही लाभ का संकेत है। मीन राशि वालों, जो मंत्र बता रहा हूँ ये आपके लिए बड़ा उत्तम रहेगा। सूर्योदय से ठीक 12 मिनट पहले इसका जाप शुरू करें, तो 3 माला कर लीजिए। ओम ज्ञान देवाय च विद्महे विद्या राजाय च धीमहि तनो असितांग भैरव प्रचोदयात्। इस मंत्र का जाप करना अति उत्तम रहेगा। कष्ट मिटेंगे, परेशानी का निवारण होगा और विघ्न और बाधाओं में कमी आएगी। नमस्कार प्रिय दर्शकों, मित्रों, साथियों, ये था 12 के 12 राशियों का राशिफल। नक्षत्र गणनाओं के आधार पर मेरा निजी आकलन। न भय, न भ्रम, न भ्रांति, न विवाद, न तर्क, शक, न उपनयन का अधिकार आपका था, आपका है, आप ही का रहेगा। मानो न मानो ये आपकी मर्जी। हाँ, आकलन मेरा था, मेरे से कोई भूल हो गई तो दोनों हाथ जोड़कर क्षमा मांगता हूँ। आप सुखी रहे, आप स्वस्थ रहे, समृद्धिशील रहे। शनिदेव के चरणों में मेरी प्रार्थना। नमस्कार। राजस्थान का हर व्यक्ति जानता है कि daati maharaj गायों से बहुत प्यार करते हैं, बेटियों से बहुत प्यार करते हैं। हजारों सैकड़ों बेटियों के लिए, जीवन के लिए मैंने अपना संपूर्ण जीवन दिया है और ये मेरा शौक था, मेरी राष्ट्र की धरोहर थी और ये करना मेरा कर्तव्य और कर्म था। मैं आपको किसी वजह से नहीं सुना रहा हूँ, बस खाली बता रहा हूँ कि ये मेरा जीवन का लक्ष्य रहा है। मनुष्य हूँ और मानव होने के नाते मेरा कर्तव्य है कि मैं अपनी राष्ट्र की सेवा करूं। मैं इस राष्ट्र का नागरिक हूं। 30 सालों से मैं बेटी बचाओ और गौ सेवा में अपना जीवन इस राष्ट्र के साथ लगाया है। वर्तमान परिस्थितियां आर्थिक दृष्टिकोण से मेरी अनुकूल नहीं है। धन नहीं मांग रहा हूं कि मुझे आप पैसे दीजिए, नहीं, पहले भी कभी नहीं मांगा और अब भी मैं नहीं कह रहा हूं। और ये मेरा अहंकार नहीं है, क्योंकि धन को लेकर मैं राष्ट्र के सामने कभी नहीं आया था। हमेशा मैंने ये कहा कि साहब सेवा करिए आप, मैं भी सेवा करता हूं, आप भी सेवा करिए, धन नहीं चाहिए। लेकिन वर्तमान में जो आर्थिक परिस्थिति है वो मेरे को ये कहने के लिए मजबूर कर रही है कि शनिधाम गौशाला की गायें दुखी नहीं रहे, इसके लिए मुझे आपका सहयोग चाहिए। और सहयोग के लिए मैं स्वयं आपके साथ खड़ा हूं, आपकी समस्याओं के समाधान के लिए। भाई, आप अपनी जन्म कुंडली का अवलोकन कराना चाहते हैं, आप अपनी जन्म कुंडली बनाना चाहते हैं, आपको बहुत सी चीजों की जानकारी चाहिए, तो मैं आपके साथ खड़ा रहूंगा, पूरे साल खड़ा रहूंगा, जब तक जीऊंगा तब तक खड़ा रहूंगा। नंबर आ रहा है, इन नंबरों पर संपर्क करिए, आप मेरे से बात करिए। लेकिन इसकी एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था कर लीजिए। और इसीलिए मैंने कहा था कि भाई थोड़ा दिन इस समय मैं परेशानी में हूं और मेरी गायें चारों को लेकर थोड़ी सी परेशान हैं। ऐसा हृदय से आया, लोगों ने कहा कि राष्ट्र आपसे प्यार करता है daati maharaj, एक बार निवेदन करिए। तो मैं दान नहीं मांग रहा हूं, फिर भी मैं अभी भी मैं मेरा ये अहंकार नहीं है साथियों, मेरा राष्ट्र सर्वोपरि है। मैं ये नहीं कह रहा हूं, मैं ये कह रहा हूं मैं परिश्रम करूंगा आपके लिए और परिश्रम के एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था करिए। शनि भगवान आपकी रक्षा करे और आपका जीवन सदा खुशियों से भरा रहेगा, ऐसा मेरा निवेदन। और वे लोग जो सक्षम है, सामर्थ्यवान है और जिन्हें daati maharaj के ज्योतिषीय समाधान की आवश्यकता नहीं, तो उनको मेरा प्रणाम। क्योंकि बहुत से लोगों को मैंने देखा है पिछले एक महीने में लगभग लगभग 20 से 25-50 लोग ऐसे भी हैं जिन्होंने शनिधाम गौशाला में 2100 रुपया चारा कर दिया है। मैं उन सब के प्रति अपना आभार प्रकट करता हूं और ये सहयोग मैं जीवन भर याद रखूंगा। मित्रों, समय ऐसा है कि मेरी परिस्थिति आर्थिक दृष्टिकोण से अनुकूल संकेत नहीं दे रही है, इसलिए मैंने राष्ट्र से कहा कि शनिधाम गौशाला में परेशानी नहीं चाहिए। सरकार सपोर्ट कर रही है, अपनी सीमाओं में रहते हुए जो सरकार करती है, लेकिन उसे पूरा नहीं पड़ता है, ये आप भी जानते हैं। शासन की अपनी एक सीमा है और अपनी मर्यादा है, और शासन के पास और बहुत से काम है। लेकिन फिर भी मैं आप सभी का धन्यवाद देते हुए हृदय से पुनः एक बार निवेदन करना चाहता हूं कि आपको लगता है कि daati maharaj के साथ शनिधाम गौशाला में खड़ा रहना है, नंबर है, जरूर सहयोग करें। मेरा कोई दबाव नहीं है, प्रार्थना थी। ओम नमो नारायण, ओम नमो।